स्टूडेंट्स, आज हम आए हैं फिर से 365 डेज करंट अफेयर्स 2021 लेकर। देखिए, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है अभी की डेट में कि Soumya Santosh जो इंडियन थी उन्हें Honorary Citizenship दी गई है Israel गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए, Soumya Santosh अब किसी नाम की मोहताज नहीं है। अभी गाजा स्ट्रिप के बाद जब Israel पे अटैक हुआ था गाज़ा की साइड से, तो एक रॉकेट वहाँ पे गिर गया था जहाँ पर 87 ईयर्स ओल्ड Israel women की केयर टेक केयर करती थी एंड she died. तो इनकी डेथ के बाद इन्हें ऑनरी अवार्ड दिया गया है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो आइए इसके बारे में सारी चीज़ें जानते हैं। भाई, जो फैमिली Soumya Santosh की है उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट इसको माना है और उन्होंने कहा है कि ये बहुत ग्रेट ऑनर है जो मेरी वाइफ को दिया गया है। Thanks बोला embassy को। देखिए, बहुत बड़ी चीज़ है, सोनिया, Soumya Santosh 7 साल से Israel में काम कर रही हैं। जब इन्होंने Israel गई थी केरला से तो इनकी 2 साल की एक बच्ची थी, उसे अपने husband के पास छोड़ के गई थी। आज वो बच्चा 9 साल का है और ये 7 साल से वहाँ पर काम कर रही थी बिना अपने बच्चे को देखे, for the family take care. और Israel में बेटा पॉपुलेशन बहुत कम है, तो वहाँ पे लोग भी चाहते हैं कि इंडियंस आएँ, टेक केयर करें, IT sector में जाएँ, अदर सेक्टर्स में जाएँ। तो वहाँ पर ज़रूरत है क्योंकि वहाँ पर चीज़ें चाहिए। Soumya Santosh की सिस्टर इन लॉ जो हैं वो भी यहीं काम करती हैं, है ना, Sherly Benny, तो वो भी कहती हैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है Israel ने जो दी है, ये एक रिस्पेक्ट है हमारे इनके लिए, नोबल प्रोफेशन है उनका था, उसके चक्कर में इनको जो हेल्प दी गई है या जो ऑनरी अवार्ड दिया गया है उसको बहुत ज़्यादा वैल्यू किया जाता है। ऑफिशियल बोलते हैं ऑनरी अवार्ड जो है ये इसलिए दिया जाता है नेटिव के द्वारा कि जिसने हमारे यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट वर्क किया है और नेशनैलिटी के लिए बहुत अच्छा काम किया है, उसके लिए दिया जाता है। बट इस अवार्ड का मतलब ये नहीं होता कि किसी कंट्री से वो बिलोंग करता तो उसकी नेशनैलिटी या Citizenship छिन जाएगी, वो पार्ट उसी कंट्री का रहेगा। लास्ट वीक जो प्रेसिडेंट Israel के हैं रियूविन रिवलिन, इन्होंने कॉल किया था Soumya Santosh की फैमिली को और कहा था जो भी हेल्प चाहिए आप हमसे मांगिए। Soumya एक केयर गिवर थी, उनका नाम था, इडुक्की केरला से आई थी, 87 ईयर्स ओल्ड एक फीमेल की केयर केयर करती थी। एश्केलॉन Israel की एक सिटी है। 11 मई को यहाँ पर जब स्ट्राइक हुई थी गाज़ा की तरफ से बहुत सारे रॉकेट, तो उसमें से एक रॉकेट जो आयरन डोम से बच गया था वो सीधे उस 87 ईयर्स ओल्ड फीमेल के घर पे जाके गिर गया था, जिसमें Soumya Santosh की डेथ हो गई। और वो 87 ईयर्स ओल्ड जो फीमेल है इजरायली, वो आज भी हॉस्पिटल में है और अभी भी वो क्योर नहीं हो पाई है, बहुत क्रिटिकल कंडीशन में है। अगर आप ध्यान से देखेंगे मैप में तो आपको दिख जाएगा बेटा कि ये जो गाजा है, गाजा स्ट्रिप आपकी बेटा यहाँ पर है और एस्केलॉन बिल्कुल पास में है। तो जाहिर सी बात है थोड़ा इशू ऐसा आ गया था कि जब गाजा ने सब डाला तो इस टाइम पे इनका आयरन डोम यहाँ से वर्क नहीं कर पाया और कुछ रॉकेट्स जो थे वो गिर गए, 3 रॉकेट अप्रॉक्स गिरे थे, जिसमें एस्केलॉन में जिस बिल्डिंग पे गिरा था वहाँ पे Soumya Santosh और वो बुजुर्ग महिला रहती थी एंड she Soumya Santosh मर गई और वो जो है सीरियसली इंजर्ड है। एस्केलॉन सिटी का ही टाइम है जो आपको दिख रहा है। तो एस्केलॉन सिटी में जब रॉकेट्स गिर रहे थे तो कैसे अफरा तफरी थी, लोग किस तरह छुपे थे, किस तरह डरे हुए थे, तो उस टाइम की लाइव पिक्चर है। तो देखिए बेटा, जब बैटल होती है तो ऐसे इश्यूज आते हैं और ख़तरनाक है। आयरन डोम की बात करेंगे तो इसराइल का बहुत इंपॉर्टेंट काम है, ये रेडार सिस्टम के साथ सब कुछ प्रोटेक्टेड करता है और जितने भी मिसाइल्स आते हैं उन सबसे उस कंट्री को प्रोटेक्ट करने का सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बट हर बार ये चीज़ें नहीं कर पाता, कभी कभार कुछ रॉकेट्स ऐसे होते हैं जो मिसमैच हो जाते हैं या बच जाते हैं तो उस सिटी पे गिर जाते हैं। तो आयरन डोम के लिए भी यूएस के प्रेसिडेंट ने भी बोला है कि इसको और हम स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, इसकी टेक्नोलॉजी और स्ट्रॉन्ग करेंगे ताकि चीज़ें अच्छी हों। अगर आप इसे देखेंगे तो एक रॉकेट जैसे गा-, इसराइल से गाज़ा की तरफ गया, इसराइल के रडार ने देख लिया है ना, इसराइल की तरफ, इसराइल पे गाज़ा की तरफ से आया तो इसराइल के रडार ने देख लिया। उसके बाद क्या होता है, ये रॉकेट फायर करने को बोलता है, रॉकेट फायर होता है और हाई एल्टीट्यूड में उसको डिस्ट्रॉय कर देता है ताकि उसकी कंट्री पे ना गिरे। तो ऐसी सिचुएशंस बनती हैं, सिक्योरिटी और, अ, चीज़ें दी जाती हैं कि सिक्योर रहे कंट्री, बट कभी कभार ऐसा होता है। तो Soumya Santosh उसको दिया गया अवार्ड बहुत काउंट करता है, इसको आप देख लीजिएगा। देखिए आयरन डोम कई बार हम लोग पढ़ चुके हैं इस टाइम पे, तो आयरन डोम आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसके बारे में बिल्कुल मत इग्नोर करिएगा ना, इसको भूलिएगा। आज का बेटा ये लेक्चर इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। आ, कोविड और ब्लैक फंगस दोनों फैला हुआ है तो कृपया घर पे रहें, सुरक्षित रहें। अगर आपको कोई भी इशू है तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए आपको Satvik underscore Rana twenty six type करना है और वहाँ पे आप डायरेक्टली मुझे मैसेज करके कोई भी चीज़ पाएँ तो पूछ सकते हैं। स्टडीज़ आपका पर्पज़ है, स्टडीज़ करिए, अपने आप को स्टे फोकस रखिए और हेल्दी रखिए। आज के लिए इतना ही। Signing off, God bless you all. जय हिंद, वंदे मातरम।